जनपद मथुरा के गांव पैगांव के रहने वाले दो खिलाड़ियों ने जनपद का नाम रोशन किया। उन्होंने देहरादून में हुई नेशनल चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतकर अपना परचम लहराया, जिसके बाद गांव के आर के इंटरनेशनल स्कूल में चेयरमैन के द्वारा दोनों खिलाड़ियों का स्वागत किया गया। जनपद के गांव पैगांव के रहने वाले पुष्पेंद्र और सचिन ने देहरादून में हो रही नेशनल चैंपियनशिप प्रतियोगिता में हिस्सा लिया, जिसमें पुष्पेंद्र लाला ने पैंसठ किलो वर्ग की कुश्ती में अपने प्रतिद्वंदी को परास्त करके गोल्ड मेडल हासिल किया। वहीं सचिन पुत्र रामवीर ने अपने प्रतिद्वंदियों को पीछे छोड़कर पहला स्थान प्राप्त कर गोल्ड मेडल जीता। जीत की सूचना मिलते ही गांव में खुशी की लहर दौड़ पड़ी, जहां ग्रामीणों ने गांव पहुंचते ही नौजवानों का जोरदार स्वागत किया। आज उसी के तहत आर के इंटरनेशनल स्कूल के चेयरमैन नारायण सिंह के द्वारा दोनों खिलाड़ियों को इक्यावन सौ इक्यावन सौ रुपए का पुरस्कार देकर उनका स्वागत किया। इस मौके पर दोनों खिलाड़ियों के परिजन भी मौजूद रहे। परिजनों का भी स्वागत सम्मान किया गया। इस मौके पर भगवान, दीपक, राज, छिद्दी, मुकेश, अशोक और धीरज सहित तमाम ग्रामीण मौजूद रहे।
जो स्वागत समारोह का आयोजन किया गया है, इस इस संबंध में बताएं।
आज यहाँ आर के इंटरनेशनल स्कूल पर जो स्वागत समारोह किया गया है वो आठ सौ मीटर दौड़ में हमारे गांव के ही सचिन ने एक राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल हासिल किया है और पैंसठ किलोग्राम वर्ग में कुश्ती में पुष्पिंदर ने गोल्ड मेडल हासिल किया है गया है। इस तरह यहाँ आर के इंटरनेशनल स्कूल पर इनका स्वागत समारोह किया जा रहा है। इन बच्चों ने हमारे गांव के साथ साथ क्षेत्र के और ज़िले का नाम रोशन किया है। इसके लिए हम इनको बहुत बहुत बधाई देते हैं, बहुत बहुत आशीर्वाद देते हैं और परम पिता परमात्मा से ये प्रार्थना करते हैं कि ये बच्चे इसी तरह अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर गोल्ड मेडल हासिल करते रहें। बहुत बहुत बधाई।